हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल स्टैंड BPSC में। दोस्तों आज का सेशन बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है क्योंकि जो GK gs के जो प्रश्न है वो आज हम लोग देखेंगे। इतने इम्पोर्टेंट, इतने महत्वपूर्ण प्रश्न जो एक दो मतलब तीन चार प्रश्न यहाँ से किसी भी एग्ज़ाम में रहते हैं। ये आप सेशन कर लेते हैं तो दो से तीन नंबर, दो से तीन क्वेश्चन आप दुनिया का कोई भी एग्ज़ाम दीजिए उसमें ये पूछा जाएगा तो पूछा जाएगा, फिक्स है। ठीक है दोस्तों, तो आप सेशन कीजिएगा, इम्पोर्टेंट सेशन है। उससे पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। हम लोग सेशन शुरू करते हैं। चलिए देखिए आपके सामने है पहला क्वेश्चन कि तराइन का प्रथम युद्ध जो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था किसके बीच लड़ा गया था? किसके बीच लड़ा गया था? ऑप्शन है आपके सामने मोहम्मद गोरी और भीम के बीच, मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच, उसके बाद है मोहम्मद गोरी और जयसिंह के बीच, उसके बाद है मोहम्मद गोरी और अजय पाल के बीच। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? तो देखिए तराइन का युद्ध जो हुआ था ये ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी और एक ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। एक ग्यारह सौ इक्यानवे और एक बानवे में हुआ था। ठीक है, और ये जो लड़ा गया था दोस्तों मोहम्मद गोरी, ठीक है, एक ऐसी श्रृंखला थी ये जिसने पूरे उत्तर भारत को मुस्लिम नियंत्रण के लिए खोल दिया। और ये युद्ध मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच लड़ा गया था। तो पृथ्वीराज तृतीय एक राजपूत शासक थे, तो ये उसके मुताबिक इसमें से क्या राइट आंसर हो जाएगा? देखिए मोहम्मद गोरी बी नंबर में दिया हुआ है, मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, पानीपत की दूसरी लड़ाई किन के बीच हुई थी? ऑप्शन है वैगम खान और हेमू के बीच, उसके बाद है अकबर और मिर्जा हाकिम के बीच, उसके बाद है अकबर और बैगम खान के बीच, उसके बाद है अकबर और राणा प्रताप के बीच। तो इसमें से क्या राइट आंसर हो जाएगा? देखिए पानीपत का दूसरा युद्ध जो हुआ था आपका पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को हुआ था। ठीक है, ये उत्तर भारत के हिंदू शासक सम्राट जो हेमचंद्र विक्रमादित्य थे उनको हेमू भी बोला जाता था और अकबर के सेना के बीच पानीपत के मैदान में लड़ा गया था। और अकबर के सेनापति खान जमान थे और बैरम खान के बीच एक निर्णायक निर्णायक जीत हुई थी। तो उसके मुताबिक क्या हो जाएगा? इसमें से वैगम खान और हेमू के बीच हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर। उसके बाद देखिए आगे प्रश्न है दोस्तों कि इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला? तो ये दोस्तों सात वर्षों तक चला। वेरी सिंपल। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो ये दयाराम साहनी ने की थी। ठीक है, और राखल दास बनर्जी की बात करेगा तो ये मोहनजोदड़ो हो जाएंगे। ठीक है, मोहनजोदड़ो को इन्होंने खोज किया था। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की एक मिनट माफ़ कीजिएगा, किसी का कॉल आ रहा है। तो प्रश्न था दोस्तों क्या, किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? तो ये दोस्तों हो जाएगा आपका आर्य अवधि में हुई थी। आर्य अवधि में रामायण और महाभारत की रचना हुई है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई थी? तो ये अठारह सौ अंठावन के बाद उन्होंने अपनाया। कब अपनाया? अठारह सौ अंठावन के बाद अपनाया था, याद रखिएगा, फूट डालो और शासन करो की नीति। उसके बाद है दोस्तों कि थोड़ा जूम छोटा कर देते हैं। देखिए प्रश्न है, वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया, कौन था? इसमें से ऑप्शन है बिंदुसार, अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य या अन्य। देखिए वह शासक मतलब ऐसा कौन शासक है जिसने अपना शरीर संलेखना विधि जो भूखे रहकर त्याग दिया, तो ये चंद्रगुप्त मौर्य था। ठीक है, कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? तो ये चंद्रगुप्त प्रथम ने किया था। ठीक है, यहाँ पर है तो चंद्रगुप्त प्रथम कर दीजिएगा। ठीक है, गुप्त समाज की स्थापना। अगला प्रश्न देखते हैं, चलिए दूसरे पेज पर हम लोग आ जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, थोड़ा और जूम कर देते हैं। देखिए प्रश्न है, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया किसने? तो ये ऑप्शन है मुर्शिद कुली खान, शहादत खान, सरफराज खान या अन्य। बंगाल को पूछ रहा है मुगल साम्राज्य से पृथक और स्वतंत्र किसने किया, तो ये मुर्शिद कुली खां हो जाएगा। ठीक है, कौन हो जाएगा? तो मुर्शिद कुली खां हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? तो ये अफगानिस्तानी शासक था। कहाँ का शासक था? तो ये अफगानिस्तानी शासक था दोस्तों। ठीक है, मोहम्मद गोरी का जन्म जो हुआ था ये देखिए सन ग्यारह सौ, जन्म के नहीं, सन ग्यारह सौ उनचास ईस्वी में ये अफगानिस्तान में इसके बारे में चर्चा होती है। देखिए और मोहम्मद गोरी का पूरा नाम आपको पता होगा क्या था? शहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी। ठीक है, और मोहम्मद गोरी सन ग्यारह सौ तिहत्तर में गोर शासक बनता है। और मोहम्मद गोरी ने अपने जीवन काल में कई बार भारत पर इसने आक्रमण किया था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मुगल में, मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थल स्थापित किए थे? तो दोस्तों ये सूरत में किए थे। कहाँ किए थे? सूरत में किए थे। उसके बाद देखिए, उसके बाद है किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? तो ये बताइए आर्य अवधि में। ठीक है, ठीक है, किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? तो आर्य अवधि में। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है भारत में आर्यों का आगमन कहाँ हुआ था?
तो ये कहाँ से हुआ था इनका? तो ये ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका, पुर्तगाल, मध्य एशिया, पश्चिम एशिया। तो राइट आंसर हो जाएगा मध्य एशिया से इनका क्या हुआ था? आगमन हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, प्रिंस ऑफ बिल्डर के नाम से किस मुगल शासक को जाना जाता है? प्रिंस ऑफ बिल्डर, तो ये शाहजहां को कहा जाता है। ठीक है, किसको कहा जाता है प्रिंस ऑफ बिल्डर के नाम से? तो ये शाहजहां को कहा जाता है, याद रखिएगा। किसको कहा जाता है? शाहजहां को कहा जाता है दोस्तों। इंपॉर्टेंट है प्रिंस ऑफ बिल्डर शाहजहां, याद हुआ? प्रिंस ऑफ बिल्डर शाहजहां। चलिए अगला प्रश्न देखिए। उसके बाद है, किस गुप्त शासक ने कुतुब मीनार के निकट स्थित लौह स्तंभ का निर्माण करवाया था? किसने? तो ये चंद्रगुप्त प्रथम ने करवाया था। ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम ने उसके बगल में लौह स्तंभ का निर्माण करवाया था, पूर्णद्वार जिसको बोलते हैं। अगला प्रश्न, किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत आया था? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री भारत आया था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उसके बाद है, सिख समुदाय का अंतिम गुरु का क्या नाम था? तो ये गुरु गोविंद सिंह था। क्या था? गुरु गोविंद सिंह था। अगला प्रश्न देखिए। उसके बाद है, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? कुचिपुड़ी नृत्य तो ये आंध्र प्रदेश में शुरू हुआ था। ठीक है, आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात तो ये महायान संप्रदाय के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात महायान संप्रदाय के द्वारा किया गया था। चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? महायान संप्रदाय के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमण आक्रमणकारी कौन था? तो ये मोहम्मद बिन कासिम था। 723 ईस्वी माना जाता है। ठीक है, मोहम्मद गोरी मोहम्मद बिन कासिम को माना जाता है। इसने भारत पर, पर यह पहला मुस्लिम था जिसने आक्रमण किया था। अगला प्रश्न देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? तो ये आर्य समाज की स्थापना की थी। ठीक है, किस समाज की स्थापना इन्होंने किया था? तो देखिए, आधुनिक भारत के इन्हें चिंतक या आर्य समाज के संस्थापक भी माना जाता है। और इनके बचपन का नाम था मूल शंकर। इन्होंने क्या किया? वेदों के प्रचार के लिए मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। अगला प्रश्न देखिए। उसके बाद है, भारत के प्रथम महिला शासक कौन थी? तो देखिए, यह मध्यकालीन का प्रश्न है। रजिया बेगम बोल सकते हैं या रजिया सुल्ताना भी बोल सकते हैं। रजिया मध्यकालीन भारत की पहली और आखिरी महिला शासक रही थी। और रजिया ने क्या किया कि बारह सौ छत्तीस से लेकर चालीस तक राज किया। और रजिया को बचपन से ही ऐसे तालीम दी गई थी कि वह एक शासक के रूप में कार्यभार संभाल सकती थी। ठीक है, और ये लड़कों जैसा ड्रेस पहनती थी, जो कि उसके दरबार के जो महामंत्री लोग थे उनको पसंद नहीं था, धर्म के खिलाफ मानते थे। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो टीपू सुल्तान ये मैसूर का था। ठीक है, टीपू सुल्तान, देखिए टीपू सुल्तान के पिता मैसूर साम्राज्य के एक सैनिक थे, लेकिन अपनी ताकत और बल के बल के बदौलत सत्रह सौ इकसठ में ये क्या होता है, वहाँ का शासक बनता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है दोस्तों कि त्रिपिटक जो एक धर्म धार्मिक ग्रंथ है, इस ग्रंथ का संबंध किस धर्म से है? तो ये बौद्ध धर्म से संबंध है। त्रिपिटक किससे संबंधित है? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, याद रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, किस मुस्लिम शासक ने गुजरात के जूनागढ़ में स्थित सोमनाथ पर आक्रमण किया? किसने आक्रमण किया गुजरात के जूनागढ़ पर? तो मोहम्मद गोरी ने। ठीक है, किसने किया? तो यह मोहम्मद गोरी ने आक्रमण किया था। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश को यूरोप का मरीज कहते हैं? निम्नलिखित में से किस देश को यूरोप का मरीज कहते हैं? तो तुर्की को। ठीक है, देखिए ऑटोमन सुल्तान का अत्याचार तुर्की पर इतना बढ़ गया था कि वहाँ रहने वाले लोग धीरे धीरे अपनी स्वतंत्रता मतलब आज़ादी क्या है वो भूल गए और आंदोलन करने लगे। इससे क्या हुआ कि ऑटोमन साम्राज्य कमज़ोर पड़ने लगा और 19वीं सदी में इस साम्राज्य का पतन की प्रक्रिया धीरे धीरे बढ़ने लगी और फिर धीरे धीरे तुर्की की हालत इतनी खराब हो गई कि इसे यूरोप का मरीज कहा जाने लगा। समझ गए? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उसके बाद देखिए, मैसूर का प्रथम युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? मैसूर का प्रथम युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? बताइए, किन के बीच लड़ा गया था मैसूर का प्रथम युद्ध? तो देखिए, मैसूर का प्रथम युद्ध अंग्रेज और हैदर अली के बीच लड़ा गया था। किसके बीच? अंग्रेज और हैदर अली के बीच लड़ा गया था। सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक हुआ था। ठीक है, सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक, जिसका कारण मद्रास की आक्रमण नीति के वजह से हुआ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश गवर्नर ने भारत में सती प्रथा पर बैन लगाया, प्रतिबंध लगाया? तो ये लॉर्ड विलियम बेंटिक ने लगाया, अठारह सौ उनतीस में इसको समाप्त कर दिया गया। अगला प्रश्न देखिए, उसके बाद है भारत का पड़ोसी देश म्यांमार जो पहले भारत का ही अंग था, यह कब अलग हुआ? तो ये उन्नीस सौ सैंतीस में अलग हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, वर्तमान बिहार राज्य सन 1911 तक किस प्रांत का हिस्सा था? तो ये बंगाल प्रांत का हिस्सा था दोस्तों। किसका हिस्सा था? बंगाल प्रांत का। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि वैदिक काल के लोगों को निम्नलिखित में से किस फसल का ज्ञान नहीं था? तो ये तंबाकू का उन्हें ज्ञान नहीं था। ठीक है, किसका ज्ञान नहीं था वैदिक काल के लोगों को? तंबाकू का ज्ञान नहीं था। उसके बाद देखिए, भारतीय संगीत के आदि ग्रंथ के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये सामवेद को जाना जाता है। आदि ग्रंथ के रूप में, संगीत के रूप में सामवेद को जाना जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में खोजा गया सिंधु सभ्यता का सबसे प्राचीन शहर कौन है? कौन है? ऑप्शन आपके सामने है। प्राचीन शहर कौन है इसमें? प्राचीन शहर इसमें आपका हड़प्पा हो जाएगा। ठीक है, हड़प्पा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये बाबर को दिया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है दोस्तों, ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग किस देवता के लिए किया गया है? ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग किस देवता के लिए किया गया है? तो ये भगवान इंद्र के लिए किया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, पुराणों की संख्या कुल कितनी है? पुराणों की संख्या कुल कितनी है? तो ये है दोस्तों अठारह। कितनी है? अठारह। अगला प्रश्न देखिए, आरंभिक वैदिक साहित्य में किस नदी का सर्वाधिक वर्णन मिलता है? तो ये सिंधु नदी का वर्णन मिलता है। आरंभिक वैदिक साहित्य में सिंधु नदी के बारे में सबसे ज़्यादा जानकारी मिलता है। ठीक है, आरंभिक वैदिक साहित्य में सिंधु नदी के बारे में सबसे ज़्यादा जानकारी मिलता है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए, नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? शुरुआत इसकी नींव डाला था महापद्म नंद ने, लेकिन अंतिम यहाँ पूछ रहा है इसलिए क्या हो जाएगा? घनानंद हो जाएगा। ठीक है, घनानंद। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, बौद्ध भिक्षुओं के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? तो पाल शासक कौन था? धर्मपाल था। ठीक है, धर्मपाल ने इसकी नींव डाली थी यानी स्थापना किया था। चलिए तो दोस्तों हमारा आज इतना ही महत्वपूर्ण प्रश्न था आज के सेशन में। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोगों का ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो क्या कीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा। हम ऐसे ही मज़ेदार सेशन GK gs का लाते रहेंगे। ठीक है, एमसीक्यू के फॉर्म में रहेगा, सिलेक्टेड क्वेश्चन रहेगा। चलिए दोस्तों, तो टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं तो आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, स्टैंड BPSC यूट्यूब, वहाँ पर इसको पीडी इसका पीडीएफ चाहिए तो हम वहाँ पर आपको प्रोवाइड करवा देंगे। ठीक है दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय, और सभी लोग अपना ख्याल रखें और पढ़ाई करते रहें।